जैसा कि हमने पिछली वीडियो में sahara refund portal के बारे में बताया था, आज उसी को कैसे आवेदन करना है, आज इस वीडियो में आप सभी को बताने जा रहा हूं, जिससे Sahara में फंसे हुए लोगों का पैसा account में आ सके। उसके लिए सबसे पहले google पर जाकर mocre fund dot C R C S dot gov dot in पर सर्च करें। फिर उसके बाद का आपका first page open होगा, जिसमें पंजीकरण जमाकर्ता पर क्लिक करना है। उसके बाद स्टेप नंबर 1, जमाकर्ता पंजीकरण के लिए आपको 12 नंबर की आधार संख्या की अंतिम 4 नंबर का आधार संख्या और 10 नंबर का मोबाइल नंबर और captcha डालना होगा और ओटीपी प्राप्त करना पर दबाना होगा। स्टेप नंबर 2, आधार से जुड़े मोबाइल नंबर पर प्राप्त ओटीपी दर्ज करें और पंजीकरण संख्या पूरी करें। स्टेप नंबर 3, जमाकर्ता लॉगिन पर स्क्रीन पर 4 नंबर का आधार नंबर, 10 नंबर का आधार से जुड़ा मोबाइल नंबर, captcha दर्ज करें और ओटीपी प्राप्त करें पर दबाएं। स्टेप नंबर 4, आधार से जुड़े मोबाइल नंबर पर प्राप्त ओटीपी दर्ज करें। स्टेप नंबर 5, एक बार जमाकर्ता के लॉगिन करने के बाद जमाकर्ता को आधार सहमति स्क्रीन दिखाई देगी। मैं सहमत हूं बटन पर क्लिक करके और शर्तों को एक्सेप्ट करने के बाद अगले पेज पर जाए। स्टेप नंबर 6, व्यक्तिगत विवरण स्क्रीन पर 12 नंबर आधार नंबर दर्ज करें, ओटीपी प्राप्त करें बटन पर क्लिक करें। जमाकर्ता को आधार से जुड़े मोबाइल नंबर पर ओटीपी प्राप्त होगी। स्टेप नंबर 7, ओटीपी दर्ज करें और सत्यापित बटन दबाएं। स्टेप नंबर 8, ओटीपी सत्यापित करने के बाद सिस्टम पर उपयोगकर्ता विवरण जैसे पहला नाम, मध्य नाम, अंतिम नाम, पिता या पति का नाम दिखेगा। स्टेप नंबर 9, इसके अलावा उपयोगकर्ता ईमेल दर्ज कर सकता है। फिर ईमेल सहेजे पर क्लिक करें और अगला बटन को दबाएं। स्टेप नंबर 10, यदि प्रमाणपत्र उपलब्ध है जो जमाकर्ता स्क्रीन पर प्रदर्शित विवरण दर्ज करेगा। स्टेप नंबर 11, दावा जमा करें बटन पर क्लिक करें और जमाकर्ता को नीचे दिए गए ग्रिड में सभी विवरण दिखाई देंगे। यहाँ जमाकर्ता कोई दावे जोड़ सकेंगे। स्टेप नंबर 12, एक बार सभी दावा विवरण दर्ज हो जाने के बाद पहले से भरा हुआ दावा अनुरोध फॉर्म तैयार करें। स्टेप नंबर 13, नवीनतम फोटो चिपकाएं और फोटो के साथ साथ दावा प्रपत्र पर अच्छे से सिग्नेचर करें। स्टेप नंबर 14, अपलोड दस्तावेज स्क्रीन पर दावा प्रपत्र पर पैन कार्ड के प्रति अपलोड करें। स्टेप नंबर 15, धन्यवाद पेज एक दावा अनुरोध संख्या के साथ देखेगा। कृपया फ्यूचर के संदर्भ के लिए दावा अनुरोध संख्या नोट कर ले। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़रूरतमंदों की मदद हो सके और लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।